सकलेन खान पिछली वीडियो में सकलेन खान की काफी एडिटिंग टेक्निक कवर नहीं हो पाई थी जो हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं जिसमें हम सीखेंगे देट अनिमेशन सरकल फोटो अनिमेशन 3D मैप अनिमेशन डेट अनिमेशन डोकुमेंटरी वीडियो में काफी ज़्यादा यूज होती है पिक्सली हम पिक्सल लैब ओपन करेंगे अब प्लस आइकन से एक से दस नमबर एड़ कर लेंगे अब हम इसके फॉन्ट को चेंज कर लेंगे अब फॉन्ट को सेंटर में रख लेंगे और फॉन्ट को थोड़ा जूम कर लेंगे अब फॉन्ट में ग्लो देने के लिए सैडो में जाएंगे एंड इसे इनेबल करने के बाद बलर रेडियन्स को फुल कर देंगे अब background transparent करके photo को save कर लेंगे finally cap cut में red background को add कर लिया है then overlay से number photo को add कर लेंगे अब photo को zoom करके left side में place कर देंगे अब हम mask में जाएंगे और mirror icon को select कर लेंगे अब दोनों हाथ से lines को इस तरह adjust कर लेंगे अगर ये rotate हो जाता है तो adjust में जाएंगे और rotate को zero degree पर set कर लेंगे अब feather में जाकर इसे four पर set कर लेंगे अब हम photo को duplicate करेंगे और just इसके नीचे ले आएंगे अब हम इसे right side में place कर लेंगे अब हम photo के starting में key frame add करेंगे अब थोड़ा आगे चलकर एक और key frame add करेंगे और फोटो को थोड़ा नीचे ले आएंगे एंड अगेन मास्क में जाएंगे और दोनों लाइन को मीडल में ले जाकर दो नमबर पर सेट कर लेंगे अब हम की फ्रेम के बीच में एक ग्राफ एड़ करेंगे अब आपका एक डेट एनिमेशन तो रेड़ी हो गया है अब वही प्रोसेस दूसरे फोटो पर भी अपलाई करेंगे मैं जल्दी जल्दी इस प्रोसेस को कम्पलीट कर लेता हूँ अब हम इसमें टेक्स एड़ करेंगे अब फॉन्ट को चेंज करेंगे आप फॉन्ट को अपने अकॉर्डिंग ले सकते हो और स्टाइल से टेक्स में गलो एड़ कर लेंगे लो तो हो गया आपका डेट एनिमेशन रेड़ी ये सरकल फोटो एनिमेशन से वीडियो कितना प्रोफेसनल लगता है तो चलो क्रेट करते हैं इसे परस्टली अलाइट मोशन में ग्रीन बैगराउंड को एड़ कर लेंगे दन पलस आइकन से एक सरकल शेप को ले लेंगे कलर अंड फिल से इसके कलर को वाइड कर लेंगे अब मूव और ट्रांसफोर्म में जाकर शेप को थोड़ा नीचे ले आएंगे और शेप के साइज को इंक्रीज कर लेंगे अगेन सेप पर टैप करके कलर अंड फिल में जाएंगे और इस आइकन से इनर कलर को रिमूव कर लेंगे अब इफेक्ट में जाकर शेप में ग्लो एड करेंगे अब अगेन इफेक्ट से ड्राविंग प्रोग्रेस इफेक्ट को एड़ कर लेंगे अब शेप के स्टार्टिंग में की फ्रेम एड़ करेंगे और स्टार्ट को 100 पर सेट कर लेंगे और एंड को 0 पर सेट कर लेंगे अब अगले की फ्रेम पर end को अगें 100 पर सेट कर लेंगे अब आपका circle animation तो ready हो गया है अब move and transform में जाकर shape को left side में place कर लेंगे और size को थोड़ा कम कर लेंगे अब इस circle को duplicate कर लेंगे और circle को center में रख लेंगे अगें circle को duplicate करेंगे and right side में रख लेंगे अब हम इस video को export कर लेंगे अब हम cap cut open करेंगे और उस video को add कर लेंगे अब इस video को logo से नीचे crop कर लेंगे अब chroma key से green color को remove कर लेंगे जहाँ circle finish हो रहा है वहाँ एक keyframe add करेंगे अगें थोड़ा आगे एक और keyframe add करेंगे और first circle को zoom करके center में ले आएंगे अब दोनो keyframe के बीच में graph add करेंगे अब overlay से एक circle type photo को add कर लेंगे अब photo को zoom out करके circle में adjust कर लेंगे अब photo के starting में keyframe add कर लेंगे और जहाँ circle zoom हो रहा है वहाँ पर दूसरा keyframe add करेंगे अब photo को zoom करके circle में set कर लेंगे अब दोनो keyframe के बीच में वही graph को add करेंगे जो हमने circle में add किया था अब animation में जाकर photo में zoom in animation add कर लेंगे अब वीडियो में दो second आगे एक keyframe add करेंगे और थोड़ा आगे एक और keyframe add करेंगे और second circle को भी थोड़ा middle में रख लेंगे अब same process photo पर भी apply करेंगे अब एक और photo को add करेंगे और zoom out करके second circle के बीच में adjust कर लेंगे अब इस photo को भी zoom in animation दे देंगे अब आपका circle photo animation ready हो गया है बट अभी इसमें glow effect देना बाकी है इसके लिए वीडियो को download कर लेंगे और node video editor में वीडियो को add कर लेंगे अब यहाँ glow effect को apply कर लेंगे अब इस वीडियो को download कर लेंगे अब देखो same to same लग रहा है map animation firstly map photo को cap cut में add कर लिया है अब photo की length को increase कर लेंगे अब overlay से red background को add करेंगे और photo को full screen कर लेंगे अब splice में जाकर darken animation को apply करेंगे अब map photo पर एक keyframe add करेंगे अब अगेन थोड़ा आगे एक और keyframe add करेंगे और photo को इस तरह जूम कर लेंगे अब दोनों keyframe के बीच में एक graph add करेंगे अब glow effect देने के लिए glow png add कर लेंगे अब splice में जाकर इसे darken animation पर set कर लेंगे अब glow png को zoom in animation देंगे अब हम इसमे text add कर लेंगे अब text के color को black करेंगे और इसके size को adjust कर लेंगे और इसमे fade in animation add कर लेंगे अब text को map के middle में रख लेंगे तन आपका map animation भी ready हो गया है अगर आपने इस वीडियो को first part नहीं देखा है तो check out this video अब आपका लेंगे